भोच पूरे फिल्म इंडस्ट्री में सुपर स्टार पवन सिंग और सुपर होट अक्षराज सिंग किसी पहचान के महताज नहीं। दोनों अपने फन के लिए माहिर हैं। और कभी इनकी केमिस्ट्री का जादू लोगों परसे चड़कर बोलता था। लेकिन आज ये गुजरे जमाने की चीज हो गए। दोनों का ब्रीक अप वह सब को पता है लेकिन ये किसी को नहीं पता कि ब्रीक अप किस नोट पर हो। आज चीज़े बदल चुकी है ऐसे मैं अचानक से अक्षरा सिंग पवन के आँखों में क्यों खड़कने लगे। तब अप्रा उनके ढाल बने। अक्षरा कहा है अगर आप लेकिन से किसी लड़की को बखाया वह पैसे दिया। तो यह कोई अच्छा नहीं हुए। क्योंकि उस लड़की में भी आपको अपना पुरा वबास दिया। आपको शंभाला और सवारा ये जानते होगी थी एक लड़की के साथ ओनेस्ट रहना उनके लिए नेक्स्ट फू इंपॉसिबल थी। अक्षरा ने कहा कि पवन सिंखे सी एक लड़की के साथ सबगाई होई हुए कर सकते। ये सप्मेन ही कह रहे हैं ये सब जानते हैं यहां तक लिए परहार तुलेगों कोई करते हैं। और जुनकी रोजी होटों से चलती हो वो काल्यों सुन कंदी सब बर्दास करते हैं। तो उनसे कुछ बोलने की नियुक्त दिनी दिगा। अक्ष्रा के माने तो कोवन से को जब उनकी अपनी लोग फोर कर खाग रहा चक्ता बुलेएं उन्हें सम्हाला। अक्ष्रा कहती है कि कई मौके तो ऐसे दिया है जब एरफोर पर बद बिलाती परज़ा से उसे उनका प्रैक्टिक कंदी परने का हाथ तक दोना करा। उस वक्त उनके अपनों लेगी उनको उनके हाल पर खोड़ दिया था। अक्ष्रा ने कहा तो बहुत बुरा फ्रेज था। जिसे मैंने च्छेला था। वरना कई लग्षों ने तो गुवी की वज़े सिसाइब कर दिया रात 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 इसक्ताया थे। लेकिन मैं अपने टैलेंट के तम पर अपने शक्ताया थे। जिसके लिए मेरे माता पिता मेरी फतना देखा था। उन्होंने मेरा हमेश्या मुश्किल वक्त में शाथ दिया। उस दिन भी जब पवन सिंग के साथ मेरे रिस्ते की तिलांजली हुई थी तब उन्हें पता चला। उस वक्त मैं उनसे आँखे मिला नहीं पा रही थी। लेकिन मेरी खुशनशी भी है कि मेरे पैरेंट्स ने मेरा साथ नहीं छोड़ा। सब कुछ जानते हुए पवन सिंग के साथ रिलेशन को लेकर अक्षरा शिंग ने कहा कि इसे आप मेरी गलती समझे या मेरी मजबूरी। मैंने हमेशा इंसानियत को तवज्जो दी है। आज भी मैं किसी का बुरा नहीं सोचती हूँ। हमारा रिलेशन एक विभत्स नोट पर खत्म हुआ। लेकिन मेरे संसकार ऐसे नहीं कि उनकी तरह गंदगी फैला। लेकिन जब हमारा रिलेशनशिप खत्म हुआ था तब भी उनका कहना था कि जई हैं कहां मेरे बिना कैसे काम करेगी। जब मैंने काम सुरू किया तो मुझे कई फोन कॉल्स करवाए। जान से मारने की धंकी दी। बड़े बड़े डारेक्टर प्रोड्यूशर से प्रोजेक्ट छिनवाए। लेकिन मैंने हार नहीं मानी। अक्षरा कहती है कि अगर मुझे में टैलेंट है तो मुझे आगे बढ़ने से भागवान के लावा कोई भी नहीं रोक शकता। वही हुआ मैंने अक्टिंग के बाद गाना भी शुरू कर दिया और लोगों ने अपना प्यार और आसेवाद से मुझे अकसेप्ट किया। इसे मैं पाने सर के उपर हो गया। तभी जिस चीज को भूला कर मैंने मूब आन किया था वह आज कहनी परी। वरना मैं तो किसी का बुरा कभी नहीं सोचती क्योंकि मेरे संसकार इसकी इजाजत नहीं देते।